मेरे मित्र वी एस कृष्णन जी, जो फिल्मों के बेहतरीन आलोचक हैं, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि मैं आप सबके लिए Drishyam 2 को रिव्यू करूं। उनको फिल्म बहुत अलग लगी। और मैंने पूछा, भाई फिल्म तो मलयालम में है, लेकिन उन्होंने कहा कोई चिंता नहीं है, सबटाइटल्स बहुत अच्छे हैं और सब कुछ आपको आसानी से समझ में आएगा। ऐसा ही हुआ, सबटाइटल्स बहुत ही अच्छे हैं और क्योंकि फिल्म इत्मीनान से चलती है, उन्हें पढ़ना भी आसान है, फिल्म का मज़ा ले सकते हैं आप। Drishyam 2 आपको केरल के देहात में ले जाती है और मिलाती है उन साधारण सीधे साधे लोगों से जो एक छोटे गांव में रहते हैं, गॉड फियरिंग है। और जहां Drishyam 1 के जॉर्ज कुट्टी जो एक स्कूल ड्रॉप आउट थे और गांव में लोकल केबल टीवी चलाते थे, अब एक सिनेमा हॉल चला रहे हैं। फिल्म की अप्रतिम बात यह है कि कहानी ठीक उतने ही साल के बाद फिर शुरू होती है जितने साल लगे हैं जब से इसका पहला भाग रिलीज हुआ 2013 में। कास्ट भी एग्जैक्टली वही है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है कि परिवार 7 साल बड़ा हो गया है और नज़र भी आता है। बड़ी लड़की अब टीनेजर हो गई है। जॉर्ज कुट्टी अब एक प्रतिष्ठित सिनेमा मालिक हैं और फिल्म स्क्रिप्ट लिखवाने में व्यस्त हैं और काफ़ी पैसा भी उन्होंने खर्च किया है उस स्क्रिप्ट पे। इसका एक इंपॉर्टेंट मायना है, याद रखिए। ये बड़े अद्भुत तरीके से कहानी को आगे बढ़ाता है क्योंकि असली जीवन और फिल्म के जीवन एक हो जाते हैं और ये संयोग अंत तक चलता है। A film within a film. पर Drishyam 2 तो एक फिल्म का सीक्वल ही है, इसलिए मेरे हिसाब से अद्भुत जीनियस की कल्पना है। 7 साल के बाद भी इस स्नेही परिवार के सर पर एक भयानक राज अभी भी मंडरा रहा है।
അതുകൊണ്ട് തന്നെ സാറും ഈ പോലീസ് സ്റ്റേഷനും എന്നെ സംരക്ഷിക്കുമെന്ന് ഞാൻ ഉറച്ചു വിശ്വസിക്കുന്നു.
Drishyam 1 में एक लड़के का एक्सीडेंटल मर्डर हो जाता है और गांव वालों का मानना है कि जॉर्ज कुट्टी की पत्नी रानी और उसकी बेटी अनु ने ही किया है। अब Drishyam 1 इतना कामयाब हुआ कि वो 7 भाषाओं में दोबारा बनाया गया जी, मगर सबसे कामयाब मलयालम में ही था Mohanlal के साथ। इसका कारण Mohanlal ही थे, जिसने एक आम आदमी को इतना परफेक्टली प्ले किया। सिर्फ भोला भाला ही नहीं, चालाक भी, सिर्फ अनपढ़ ही नहीं, होशियार भी। एक आम नागरिक जिसे अपने परिवार को हर हालत में सुरक्षित रखने की क्षमता है और जिस चतुराई से वो सुरक्षित रखता है फिल्म के दूसरे हिस्से में, हमें तो दंग कर देता है। अमेज़ॉन जैसा ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आप इसका पूरा मज़ा उठा सकते हैं। जब रोकना है आप रोकिए, जब आपको इसको दोबारा देखना है आप फिर दोबारा देखिए, आप अपने हिसाब से इसको देखिए, कोई बाधा नहीं है। फिर भी इतनी खूबसूरत और सफल फिल्म में भी मेरी 3 आलोचनाएं हैं, सुन लीजिए। पहली आलोचना, हम औरतों की नेकनामी यानी रेपुटेशन औरों की चर्चा से क्यों नापते हैं? क्या उनकी बुद्धि और काम बेहतर नाप और निशानी नहीं है? ये घिसा पिटा स्टेरियोटाइप इस फ़िल्म को शोभा नहीं देता है। दूसरी आलोचना, फ़िल्म कभी ज़िक्र नहीं करता है कि जो लड़का मारा गया वो एक अब्यूज़र भी था, दुरुपयोगी था। उसकी माँ जो उस वक्त आईजी पुलिस थी, वो नेचुरली बदला चाहती है, न्याय नहीं। पर फ़िल्म में न्याय का ज़िक्र कभी नहीं होता। और तीसरी और आखिरी आलोचना, जो डीएनए बदला जाता है, वो बहुत आसानी से हो जाता है जी। सिर्फ़ स्क्रिप्ट में एक और ट्विस्ट लाने के लिए लगता है। और चाय की दुकान में रिक्शा वाले सात साल के बाद भी वही मर्डर का फुसफुस कर रहे हैं, ये भी स्क्रिप्ट में सस्पेंस बढ़ाने के लिए ही लगता है। मगर जैसे मोहनलाल खुद अपने फ़िल्म स्क्रिप्ट के बारे में कहते हैं कि कोइंसिडेंस क्यों नहीं हो सकते हैं? हीरो लकी क्यों नहीं हो सकता है? <laughs> भाग्यवान क्यों नहीं हो सकता है? फिल्मी तो है। अब इसका कोई जवाब नहीं है फ्रैंकली। इसके अलावा ऐसी नायाब फ़िल्म को हमें देखने का मौका मिला है, इसके लिए हम दर्शक भाग्यवान हैं। Drishyam 2 की खूबी यह है कि इसमें कोई कैरेक्टर विलन नहीं है, हीरो नहीं है। एक एक में दोनों का मेल है और ये डायरेक्टर JeethuJoseph का कमाल है। इस फ़िल्म को देखते देखते एक नशा सा महसूस होता है, सच। और एक संदेश भी मिलता है कि कभी-कभी जेल से भी ज़्यादा सज़ा होती है ज़िंदगी भर एक भयानक झूठ को जीना। Drishyam 2 को मैं देता हूँ नाइन आउट ऑफ़ टेन। अगर आप सब्र रख सकते हो तो ये फ़िल्म आपको कैद करके रखेगी। <laughs> पर मेरे सब्सक्राइबर बटन दबाने में आप सब्र न करें जी, तुरंत दबाइए और मेरे अगले रिव्यू का नोटिफिकेशन पाइए। ओके।